यह है नाव, नाव में चढ़कर उस पार जाना पड़ता है, तब हम लोग नदी के इस पार वाले उस पार जाते हैं। यह है पटना का गोल घर, हम लोग गए थे गोल घर घूमने के लिए। तो देख सकते हैं आप नज़ारा, गोल घर का कैसा नज़ारा है। यह है हमारा बस पटना जाने के लिए। तो पटना जाने के लिए एसी बस में हम लोग सफ़र कर रहे थे। फिर यह है पटना जंक्शन, देख सकते हैं पटना जंक्शन पहुँचे सुबह सुबह। यह है मेट्रो, पटना का जो मेट्रो बन रहा है, ये अभी काम चल रहा है, बन जाएगा फिर आप लोग मेट्रो में घूमिएगा। यह है गांधी मैदान, बहुत बड़ा मैदान है भाई, जिस तरह गांधी मैदान नाम है इतना बड़ा है कि पूछिए मत। घर से निकले हैं पटना जाने के लिए। देखिए सबसे पहले हम लोग को यहाँ नदी पार करना पड़ता है। जब नदी पार कर लेंगे नाव में इस पार से उस पार जाना पड़ता है भाई, बहुत भीड़ थी नाव में, तो नाव आया इस पार, फिर हम लोग गाड़ी लेके नाव में चढ़ने लगे। नदी का उस पार है, हम लोग सीमांचल वासी है भाई, हम लोग को बहुत मुश्किल से नदी पार करना पड़ता है। किशनगंज जाने के लिए हम लोग 40-45 किलोमीटर दूर घूम के जाते हैं, नहीं तो नाव पार करके हम लोग कानकी जाते हैं, उसके बाद फिर किशनगंज जाते हैं। भाई बहुत परेशानी होती है हम लोगों को। फाइनली हम लोग जाकर किशनगंज पहुंच गए। पहुंचने के बाद फिर हम लोग वहां बस का टिकट निकाले, टिकट ले लिए हैं, अब जाएंगे। मगर उससे पहले हम लोग को बहुत ज़्यादा भूख लग गया था। उसके बाद हम लोग गए झालमुड़ी के दुकान में। जाने के बाद झालमुड़ी वगैरह हम लोग लिए, मुड़ी क्या बोलते हैं कि बारह भजा बोलते हैं हम लोग, वो खाने के बाद फिर हम लोग बस में चढ़ने जा रहे थे। फिर क्योंकि रात आठ बजे बस थी हम लोगों की पटना जाने के लिए, हम लोग बस में गए थे पटना। तो वहाँ पे पाँच सौ रुपये स्लीपर सीट का था, एसी बस है भाई, ऊपर से तो ठंड का मौसम है, मगर क्या करें हम लोग बैठ गए गाड़ी में। तो भाई हम लोग सीट ढूंढते ढूंढते गए उधर, पहले सीट मिल गया। फिर सुबह हुई, फिर जाके हम लोग पटना जंक्शन में जाके उतरे थे। वहाँ भाई सुबह सात बज रहा था। फिर उसके बाद हम लोग मुँह हाथ धोए, फिर वहाँ से चल गए उधर पटना जंक्शन थोड़ा देख लिए। उसके बाद फिर हम लोग चले गोलघर। गोलघर जाके पहुँचे, देखिए वहाँ पे गोलघर का नज़ारा है। बहुत स्कूल के बच्चे लोग आए हुए थे घूमने के लिए, हम लोग भी थोड़े घूम लिए। और आप लोग भी देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो आगे शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। हम लोग गोल घर का मज़ा लेते हुए फिर हमारे दोस्त थे, इधर उधर टहलने लगे, घूमने लगे। ये गोल घर में बहुत सारे स्कूल स्टूडेंट आए हुए थे, वो लोग सब मज़े करे। गोल घर तो पहली बार गए थे हम लोग, मगर नाम तो बहुत हाईलाइट है, मगर गोल घर जो है देखने में इतने खूबसूरत नहीं है, मगर नाम बहुत भयानक है कि गोल घर गोल घर गोल घर देख सकते हैं कैसा है। आप लोग को कैसा लगा, गए नहीं है गए कभी, ज़रूर कमेंट में बताइएगा आप लोग कि गोल घर कभी गए हैं कि नहीं, देखे हैं कि नहीं। वैसे तो पटना में फेमस जगह है कि गोल घर, उसके नाम पे बहुत सारे लोग वीडियो बनाते हैं और हम लोग भी देखे थे वीडियो में, मगर कभी गए नहीं थे गोल घर। वहाँ पार्क भी घूमने वूमने गए, लोग घूमने लगे, हम लोग भी घूमने लगे। घूमने के बाद फिर जब है गोल घर से हम लोग जाने लगे वहाँ से, फिर गोल घर क्योंकि ज़्यादातर वहाँ रुकना मुनासिब नहीं था, वहाँ से हम लोग गांधी मैदान जाना था।
तो फिर हम लोग गोल घर से जाते हुए बोले कि ठीक है भाई, फिर मिलते हैं आप लोगों से। गोल घर देख लिया आप लोग। फिर गए हम लोग, क्या बोलते हैं, गांधी मैदान का गेट। ये गांधी मैदान है, पाँच नंबर गेट है ये गांधी मैदान में। और वहाँ जाने के बाद बहुत सारा गेट है भाई। फिर ये जो आप देख रहे हैं, ये मेट्रो बन रहा है पटना में। तो बहुत ही रोड जाम है, ट्रैफिक बहुत जाम रहता है भाई। आप जब फंस गए, फंस जाएंगे जा कर के करना, निकलना मुश्किल हो जाएगा आप लोगों को। तो ये मेट्रो बन रहा है उधर, अभी फाइनल नहीं हुआ है, अभी काम चल रहा है मेट्रो का। इसके लिए रोडों पे बहुत जाम लगा हुआ रहता है, ट्रैफिक बहुत जाम रहता है उधर। अगर फंसने वाले आदमी फंस जाए तो भी घंटों घंटा लग जाता है। हम लोग पैदल चल रहे थे, बहुत मुश्किल हो रही थी चलने में। तो ये गांधी मैदान का जो अंदर घुसे हम लोग, तो देखने लगे कि भाई हम लोग यहाँ भी पहले कभी गए नहीं थे, तो क्योंकि बिहार का राजधानी है पटना, इतना घूमे नहीं हम लोग। क्या बोलते हैं, गांधी मैदान जिस तरह नाम है उस तरह बहुत बड़ा मैदान है भाई। हम लोग पाँच नंबर, एक नंबर गेट पे घुसे थे, पाँच नंबर पे निकले थे। बहुत सारे गेट है, सारे कितने गेट है वो तो पता नहीं है कि चारों तरफ गोल राउंड है, चारों तरफ से अंदर आने का है। तो आप लोग को दिखा दिए ये गांधी मैदान बहुत बड़ा मैदान है। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा भाई, अच्छा लगे तो वीडियो को आगे शेयर कर देना और एक लाइक और एक कमेंट प्यारा सा ज़रूर करना, क्योंकि भाई हम लोग गए थे तो सोचा कि चलो आप लोगों को दिखा दूं ये ब्लॉग कैसा रहेगा आप लोगों को। अगर अच्छा लगे तो भाई ज़रूर हमारे वीडियो को प्यार दीजिए। गांधी मैदान, गोलघर जितने भी देख लिए आप लोग, तो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का हमारे वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए। फिर कभी मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़। Like comment share.